दोस्तों Pradeep Giri 11th 12th academy channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ऑलरेडी हमने थ्री पॉइंट थ्री के ऊपर लेक्चर प्रोवाइड कर दिया है। अप टू फर्स्ट से लेके टेंथ तक का क्वेश्चन प्रोवाइड कर दिया है। ये आगे का पार्ट है, मतलब बोला जाए तो सेकंड पार्ट है, और इसमें हम क्वेश्चन नंबर इलेवन को स्टार्ट कर रहे हैं। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन इस एक्सरसाइज में सबसे पहले मैंने एक बेसिक वीडियो बनाया था, मुझे उम्मीद है कि आपने उसे देखा होगा। Then इसके बाद हमने फर्स्ट से टेंथ के लिए पार्ट वन का वीडियो बनाया, अब पार्ट टू। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले आपको ये पता है ये अल्जेब्रिक फंक्शन है, ये कौन सा फंक्शन है दोस्तों, इनवर्स है। तो आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो लाइट रूल है। अब यहाँ पे अगर आप लाइट रूल देखने की कोशिश करोगे तो इसके अंदर सबसे पहले इनवर्स आता है, तो ये यू हो गया, और फिर इसके बाद ये आपका क्या हो गया दोस्तों, v। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या आएगा, u v d x, आपको फॉर्मूला याद है, अब तो याद ही हो गया होगा। और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, d by d x of u और integration of v d x, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, डी एक्स। तो ये पूरा का पूरा पार्ट हो गया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद देखो ये पूरा का पूरा पार्ट आपने डन कर दिया। अब इसके बाद दोस्तों मैं क्या करूंगा, देखो यहाँ पे u क्या है दोस्तों मेरा, u sine inverse, यहाँ पे i ले ले रहा हूँ, साइन इनवर्स x, और दोस्तों v क्या है दोस्तों, x है, यहाँ पे dx आएगा, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, d by d x of u। U क्या है दोस्तों मेरा, साइन इनवर्स x, और v क्या है दोस्तों, x है, और यहाँ पे क्या है dx है, और यहाँ पे क्या आएगा dx। अब यहाँ तक की चीजें होने के बाद दोस्तों देखो यहाँ पे साइन इनवर्स x, ये x का क्या आएगा दोस्तों, x square by two. That यहाँ पे अगर हम देखें तो साइन इनवर्स का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों, आपने याद कर लिया होगा, नहीं याद किया तो अभी याद कर लो, one upon under root of one minus x square, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर बाय टू और समथिंग यहाँ पे डी एक्स है। अब दोस्तों देखो I which is equal to, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, साइन इनवर्स एक्स, ये क्या आएगा एक्स स्क्वायर, दोनों को डिवाइड बाय टू। ये देखो इसमें से कांस्टेंट टर्म वन बाय टू है, अगर मैं बाहर लूँ तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, एक्स स्क्वायर है, और यहाँ पे under root of one minus x square, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, डी एक्स। अब यहाँ तक की सभी चीज़ें कवर हो गई। अब मुझे क्या करना है, आगे की ओर बढ़ना है। अब आगे की ओर मुझे आगे का पार्ट कवर करने की कोशिश करना है। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, I which is equal to यहाँ पे sine inverse x into x square और upon two minus one upon two. अब देखो दोस्तों यहाँ पे एक थोड़ा सा मैं चेंजेस करूंगा जो मैंने प्रीवियस क्वेश्चंस में भी किया है। यहाँ पे ऐसे ही इंटीग्रेशन का साइन रहेगा, कुछ चेंजेस नहीं है। अब देखो दोस्तों नीचे अगर आप देखोगे तो माइनस एक्स स्क्वायर है, नीचे अगर आप माइनस एक्स स्क्वायर देखोगे, देखो नीचे वन माइनस एक्स स्क्वायर है, तो ऊपर हमारा एक्स स्क्वायर है तो मैं इसको माइनस लूंगा, यहाँ माइनस से बैलेंस किया। ये पार्ट हमने इसके पहले वाले क्वेश्चंस में भी किया है। अब दोस्तों देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I which is equal to ये साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा, ये एक्स स्क्वायर हो गया, ये टू, ये माइनस माइनस प्लस, ये क्या आएगा वन बाय टू, देखो ये प्लस हो गया वन बाय टू और समथिंग ये माइनस एक्स स्क्वायर, ये under root of one minus x square और समथिंग डी एक्स। अब देखो दोस्तों अगर आप देखोगे नीचे उसके आगे क्या है, प्लस वन है, उसको मैंने माइनस वन से बैलेंस किया और इसको ब्रैकेट ले लिया। अब दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, I which is equal to sine inverse x x square upon two plus one by two. अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों को डिवाइड कर रहा हूँ, जैसे ये वन माई एक्स स्क्वायर है, इसको under root of one minus x square से, और यहाँ पे one under root of one minus x square से, मतलब मेन स्टेप यही था दोस्तों, ये वाला स्टेप और ये वाला स्टेप सबसे मेन स्टेप्स थे अगर आपने ये कवर कर दिया, और यहाँ पे क्या डी एक्स है। अब दोस्तों यहाँ तक की चीज़ें कवर होने के बाद अब आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि अगर कहीं पे अगर समझो टू है और नीचे रूट टू है, तो ये टू को हम क्या लिख सकते हैं, root two into root two, और नीचे क्या है दोस्तों रूट टू है, ये root two root two cancel हो गया तो आंसर कितना है रूट टू। तो वैसे ही अगर आप ध्यान से देखोगे तो I equal to sine inverse, ये आपको एग्जाम में नहीं लिखना है, आपके लिए मैंने लिखा है, एक्स स्क्वायर है डिवाइड बाय टू है, यहाँ पे प्लस वन बाय टू है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो देखो दोस्तों ये देखो नीचे रूट में दिख रहा है, जैसे ये रूट टू है, देखो ये रूट टू है वैसे रूट में दिख रहा है, और ऊपर जैसे टू है वैसे सेम पार्ट बिना रूट का दिख रहा है। तो हम इसका डायरेक्ट आंसर रूट में लिख सकते हैं। इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो डायरेक्ट इसका आंसर क्या आएगा, सेम रूट में आएगा। अगर मैं इसका मतलब क्या था रूट ऑफ रूट, तो एक रूट कैंसिल होके एक रूट बचेगा, और इसका कैलकुलेशन मैंने यहाँ पे आपको बताया। अब दोस्तों यहाँ पे क्या है, one upon under root of one minus x square और डी एक्स है। अब दोस्तों यहाँ पे जिस फॉर्मूले की रिक्वायरमेंट है वो फॉर्मूला एक्चुअल में मैं आपको आगे देने वाला था, बट अभी रिक्वायरमेंट आ गई तो मैं आपको दे देना चाहता हूँ। देखो कहीं पे अगर समझो इंटीग्रेशन ऑफ, हमने ये वाला फॉर्मूला पढ़ा है a square minus x square, इसका इंटीग्रेशन हमने पढ़ा है, इसका आंसर क्या आता है दोस्तों, sine inverse x by a, ये आपको पता है, प्लस सी लिखो, जहाँ पे हमने प्लस सी नहीं लिखा है तो प्लस सी लिख लेना, जहाँ पे भी आपने इंटीग्रेशन अप्लाई किया, इंटीग्रेशन यहाँ से plus c plus c plus c plus c. अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये एक फॉर्मूला है, बट अगर सपोज ये फॉर्मूला जो है दोस्तों अगर वन अपॉन में ना रहे तो इसका आंसर क्या आएगा, अगर ये वन अपॉन में ना हो तो इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, x by two a square by two, ये सबसे पहले याद हो गया, सेम रूट जो भी रूट यहाँ पे है a square minus x square, और यहाँ पे दोस्तों जो ऊपर आपने लिखा है sine inverse x by a plus c और बीच में प्लस, याद हो गया फॉर्मूला। तो वैसे मैं ये फॉर्मूला भी आपको आगे दूंगा, आगे जब हम पढ़ेंगे ना रूट ऑफ क्वाड्रेटिक, अभी तक हमने वन बाय क्वाड्रेटिक पढ़ा है, root of one by quadratic, तो वहां पे ये फॉर्मूले का यूज पड़ेगा, ये फॉर्मूले का भी यूज वहीं पे पड़ेगा।
अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं चीज़ों को लिखने की कोशिश करूँ then I which is equal to sine inverse x into x square divide by two plus one by two integration of something जो आपको दिखाई दे रहा है रूट में। तो दोस्तों अगर मैं देखो ये फॉर्मूला, ये देखो रूट में दिखाई दे रहा है, ये अपॉन में थोड़ी ना, तो ये फॉर्मूला आएगा, तो x के प्लेस पे x ही है, तो x by two same root, यहाँ पे जो रूट है one minus x square plus a square, a का वैल्यू यहाँ पे क्या है दोस्तों वन है, तो वन बाय टू, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों साइन इनवर्स एक्स के प्लेस पे एक्स है और नीचे दोस्तों वन है, तो उस वन को नहीं लिखोगे तो भी चलता है, या लिख दिया तो कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा, तो ये हमने लिखा। एंड दोस्तों इसके बाद माइनस है, इसके बाद ये पूरा का पूरा फॉर्मूला एक्सपांड करने के बाद ये वाले फॉर्म का फॉर्मूला है ये, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों साइन इनवर्स एक्स है, इसके बाद भी एक्स ही आएगा और बाय वन और प्लस सी। तो ऑलमोस्ट हमने पूरा का पूरा पार्ट क्या कर दिया दोस्तों, सॉल्व कर दिया। अब जस्ट इसको सिंप्लीफाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। Then I equal to sine inverse x into x square divide by two plus one by two. अब देखो ये वन बाय टू, चलो अभी अंदर नहीं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, x by two under root of one minus x square. अब देखो दोस्तों ये दोनों को आप कैलकुलेट कर सकते हो, जैसे यहाँ पे वन बाय टू, ये पीछे सेम टर्म लिखा है, और तो यहाँ पे देखो वन बाय टू है माइनस यहाँ पे वन है, तो अगर आप इसको माइनस करते तो one minus two upon two minus one by two, तो इसका पूरा कैलकुलेशन कितना आता है दोस्तों माइनस वन बाय टू, और इसके पीछे क्या लिखा है sine inverse x, x by one लिखने की जरूरत नहीं, साइन इनवर्स एक्स लिख सकते हो। और अब आप क्या कर सकते हो, ये जो टर्म दिया है उसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो ये sine inverse x into x square divide by two, ये अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या होगा दोस्तों x by four under root of one minus x square, ये अंदर मल्टीप्लाई होगा तो one by four sine inverse x plus c. बहुत ही सिंपल तरीके से पूरा का पूरा पार्ट हमने सॉल्व कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सम की ओर और, नेक्स्ट सम सॉल्व करते हैं। अब देखो ये वाला क्वेश्चन है, ये आप सॉल्व कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, वैसे ही सेम सॉल्व करना है, बस यहाँ पे एक सब्स्टिट्यूशन करते टाइम याद रखना जो नीचे डिनोमिनेटर में रहेगा उसको आप टी पुट कर लेना। तो इस टाइप का सब्स्टिट्यूशन वाला पार्ट हमने जो वन टू लेके टेन क्वेश्चन सॉल्व कराया था उसमें कराया था, तो ये वाले सब में कोई दिक्कत नहीं आएगा। हाँ ये और ये एग्जाम में बहुत बार पूछा भी गया सम है। अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ से एक्चुअल में सब्स्टिट्यूशन वाला पार्ट स्टार्ट हो जा रहा है कि integration by parts with substitution. दोस्तों कभी भी अगर इस टाइप का क्वेश्चन आया, मैंने हमेशा बोला है कि जब हमने सब्स्टिट्यूशन वाला ही पार्ट सॉल्व किया कि आप देखो इसमें कहीं पे भी आपको डेरिवेटिव किसी का दिख रहा है क्या, तो लॉग दिखाई दे रहा है, लॉग का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स, ये ऊपर कुछ नहीं तो वन अपॉन एक्स दिख रहा है। तो मैं इसको किस तरह से लिख रहा हूँ, देखो इसको थोड़ा सा और मैं चेंज कर रहा हूँ। कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको चीजें दिख नहीं रही होगी। अब देखो दोस्तों ऊपर कुछ नहीं है वन, तो वन अपॉन एक्स। अब आपको दिख रहा होगा कि लॉग एक्स का डेरिवेटिव है। तो हम क्या करेंगे ऐसे केस में सबसे पहले आप पुट करके देख लिया करो कि log x which is equal to t. अब हम क्या करेंगे, differentiate with respect to x, log x क्या आएगा वन बाय एक्स और ये क्या आएगा d t by d x, तो क्या आएगा दोस्तों one by x d x और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों डी टी। तो ऑलमोस्ट ये हो गया। अब यहाँ तक का पार्ट होने के बाद हमें क्या करना है, तो देखो अब क्या होगा, I which is equal to integration log, अब ये ब्रैकेट में लॉग एक्स, लॉग एक्स का वैल्यू क्या है दोस्तों टी, तो यहाँ पे क्या आएगा टी, और यहाँ पे one upon x d x का आंसर कितना आएगा दोस्तों डी टी हो गया। और अगर आपने मेरा बेसिक कॉन्सेप्ट वाला इसका लेक्चर देखा होगा तो मैंने बोला था कि लॉग के साथ अगर कोई भी फंक्शन लॉग अगर अकेला दिखाई दे तो वहां पे इंटीग्रेशन बाय पार्ट से हम वन लेके u into v rule apply करते हैं। तो इसको मैं सॉल्व कैसे करूंगा, लॉग टी है इसके साथ वन लूंगा और क्या करूंगा u into v rule apply करूंगा। U into we rule अब मैं डायरेक्ट अप्लाई कर रहा हूँ क्योंकि बहुत बार लिख रहा हूँ। समझो ये u है, इसको डायरेक्ट v ले लेना है, u हम लिखेंगे, then integration of v, then यहाँ पे हम क्या लिखेंगे दोस्तों d by d x of u। हाँ यहाँ पे देखो डी एक्स नहीं आएगा, अब डी टी आएगा, ये चीज़ ध्यान रखना। यहाँ पे क्या आएगा डी टी, यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा क्योंकि with respect to d t है तो ये भी डी टी, और integration of one d t और यहाँ पे भी डी टी। तो ये हमने डायरेक्ट फॉर्मूले में कन्वर्ट कर दिया। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये लॉग टी ऐसी है, वन का इंटीग्रेशन जैसे एक्स, वन का इंटीग्रेशन एक्स आता है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स रहेगा तो विथ रिस्पेक्ट टू टी क्या आएगा टी। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो लॉग टी, जैसे लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स है और यहाँ पे टी का वन का क्या आएगा टी, और यहाँ पे क्या है दोस्तों डी टी। अब देखो ये one one cancel, t t cancel हो गया तो ये क्या होगा लॉग टी, ये टी मैं आगे ले ले रहा हूँ दोस्तों, और इंटीग्रेशन ऑफ कुछ नहीं मतलब यहाँ पे क्या आएगा वन, वन का इंटीग्रेशन क्या आएगा टी, और यहाँ पे plus c, plus c, plus c. अब देखो दोस्तों यहाँ पे, यहाँ प्लस सी नहीं आया, हाँ यहाँ पे यहाँ तक आप पहुंचे तो आपको क्या करना है, अपने वैल्यू को रीसब्स्टिट्यूट कर देना है। टी इक्वल टू हमने क्या लिया था दोस्तों, टी इक्वल टू हमने क्या लिया था लॉग एक्स लिया था, तो यहाँ पे क्या आएगा लॉग एक्स, यहाँ पे क्या आएगा लॉग ऑफ लॉग एक्स, यहाँ पे क्या आएगा लॉग एक्स, और यहाँ पे क्या प्लस सी। चाहिए तो आप दोनों में से लॉग एक्स बाहर ले सकते हो, अदरवाइज इतना भी आंसर रखोगे चलेगा। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सम की ओर।
अब देखो ये वाला जो सम है, ये वाला भी पूरा का पूरा सब्सटीट्यूशन बेस्ड सम है। अगर आपने डेरिवेटिव मेरे साथ अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको पता होगा दोस्तों कि ये उसी टाइप का सम है। देखो यहाँ पे टी है, यहाँ पे क्या है साइन इनवर्स टी है, यहाँ पे क्या है under root of one minus t square है, और यहाँ पे क्या है दोस्तों डी टी। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से सभी चीज़ों को ध्यान से समझने की कोशिश करते हो तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है यार, ये जो देखो मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, ये टी रख रहा हूँ, ये साइन इनवर्स टी रख रहा हूँ, और ये one upon under root of one minus t square रख रहा हूँ, और ये डी टी। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जो साइन इनवर्स टी है दोस्तों इक्वल टू हम क्या करेंगे, टी पुट करेंगे, क्योंकि ये साइन इनवर्स टी का डेरिवेटिव है। अब मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूंगा, ये देखो differentiate with respect to x, यहाँ पे ऑलरेडी टी का टर्म है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप कोई और टर्म ले लो, जैसे मैं थीटा ले ले रहा हूँ, एक्स भी ले सकते थे। डिफ्रेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू यहाँ पे क्या आएगा, टी आएगा। तो ये क्या आएगा दोस्तों, one upon under root of one minus t square, जैसे हम एक्स स्क्वायर लिखते थे, और ये क्या आएगा d theta by d t. तो फाइनली क्या हो जाएगा, one upon under root of one minus t square, और ये डी टी आएगा, और यहाँ पे क्या है डी थीटा। तो फाइनली ये पूरा का पूरा पार्ट हो गया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद आपको क्या करना है, आगे की ओर बढ़ना है। आगे की ओर हम कैसे बढ़ेंगे दोस्तों, देखो यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, ये जो पार्ट है, ये जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा है, ये जो पार्ट है दोस्तों इक्वल टू क्या है, डी थीटा है। तो हमने यहाँ पे डी थीटा लिख दिया। अब दोस्तों यहाँ पे sine t, sine inverse t equal to क्या है दोस्तों, थीटा है। और दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे ये देखो टी है, टी को भी हम, मैंने बोला सभी टर्म्स थीटा के टर्म में जाना चाहिए, तो ये टी कैसे थीटा में जाएगा, तो यहाँ से कहीं से आपको टी का वैल्यू निकालना है जो हम यहाँ से निकाल सकते हैं। यहाँ से अगर आप टी अकेला रखते हो तो ये साइन इनवर्स वहां पे जाएगा तो साइन हो जाएगा, तो ये साइन थीटा हो जाएगा, तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो दोस्तों यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, साइन थीटा। तो फाइनली अगर आप देखोगे तो ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ये x की तरह बिहेव कर रहा है तो ये अल्जेब्रिक फंक्शन है, प्लीज याद रखना। जैसे x आता है वैसे यहाँ पे थीटा आया। अगर मैं यहाँ पे लाइट रूल की बात करूँ तो लाइट रूल यहाँ पे अगर अप्लाई करने जाऊँ तो सबसे पहले ट्रिग्नोमेट्रिक और इसमें सबसे पहले ए आ रहा है, तो ये क्या हो गया यू, और ये क्या हो गया दोस्तों v। अब अगर ये पूरा का पूरा पार्ट हो गया तो आप यहाँ पे फॉर्मूला अगर अप्लाई करते हो तो देखो यहाँ पे I which is equal to u theta v sine theta, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे डी थीटा, क्योंकि with respect to d theta है यहाँ पे। अब यहाँ पे अगर मैं डेरिवेटिव निकालूं तो डी बाई डी थीटा, क्योंकि विथ रिस्पेक्ट टू थीटा है, तो यहाँ पे u और दोस्तों इसके बाद अगर मैं यहाँ पे डेरिवेटिव लिखूं, इंटीग्रेशन ऑफ v आएगा, v मतलब क्या है दोस्तों, साइन थीटा और डी थीटा और बाहर डी थीटा। देखो इसलिए आपको स्टार्टिंग के टेन क्वेश्चन जो मैंने पार्ट वन में करा है उसका प्रैक्टिस की जरूरत है कि आपको टर्म्स चेंज करने आना चाहिए जो यहाँ पे आप सीख रहे हो। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, I which is equal to theta, theta कितना है दोस्तों, थीटा वैसे ही रहेगा, साइन थीटा का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों, कॉस थीटा, इंटीग्रेशन निकालना तो माइनस कॉस आएगा। और यहाँ पे अगर हम बात करें जैसे हम x का डेरिवेटिव निकालते हैं वन, वैसे थीटा का वन आएगा, साइन का क्या आएगा दोस्तों, माइनस कॉस थीटा, और यहाँ पे क्या है डी थीटा। अब यहाँ पे I which is equal to क्या आएगा, minus theta cos theta, minus minus क्या आएगा प्लस इंटीग्रेशन ऑफ यहाँ पे क्या आएगा कॉस थीटा और यहाँ पे डी थीटा। देन यहाँ पे I equal to क्या आएगा minus theta into cos theta, और अगर मैं कॉस का डेरिवेटिव निकालूँ तो कॉस का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों, साइन थीटा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे साइन थीटा, और जहाँ से आप इंटीग्रेशन अप्लाई करना स्टार्ट कर दिए वहाँ पे आप प्लस सी लिख दो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे फाइनली मुझे ये जिस टर्म में क्वेश्चन पूछा है उसी टर्म में लेके जाना है, टी के टर्म में लेके जाके फिर से इसको रखना है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे क्या क्या चेंजेस होगा, साइन टी का साइन थीटा इक्वल टू तो मैं टी लिख सकता हूँ, थीटा इक्वल टू भी मैं लिख सकता हूँ साइन इनवर्स टी, पर कॉस का कहाँ से मैं सब्सटीट्यूशन करूंगा, ये सबसे बड़ा टास्क है। तो इसलिए ये सब बहुत ज़्यादा खास हो जाता है। देखो मैं यहाँ पे आपको कॉस निकाल के दे दे रहा हूँ। देखो आपके पास एक पार्ट है, ये देखो ये साइन थीटा, ये देखो ये, इसी से आपको कॉस का वैल्यू निकालना है जो आपको यहाँ पे सब्सटीट्यूट करना है टी के टर्म में। तो देखो दोस्तों मैं क्या करूँगा, दोनों साइड स्क्वायर करूंगा। हाँ अब ये टी स्क्वायर हो गया, आपको पता है sine square theta equal to identity आपने पढ़ा था, sine square theta plus cos square theta equal to one. तो यहाँ से अगर मैं साइन स्क्वायर का वैल्यू निकालूं तो क्या आएगा दोस्तों, one minus cos square theta. तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, one minus cos square theta. और अगर आप यहाँ पे कॉस यहाँ पे लेते हो तो प्लस हो जा रहा है, तो यहाँ पे one minus t square, then यहाँ पे cos theta equal to square वहां पे जाएगा तो रूट होगा, तो वन माइनस टी स्क्वायर। तो दोस्तों यहाँ पे माइनस थीटा इक्वल टू कितना है दोस्तों, साइन इनवर्स टी, तो यहाँ पे हमने साइन इनवर्स टी लिखा। कॉस थीटा इक्वल टू कितना है टी के टर्म में, one minus t square. Sine theta equal to कितना है दोस्तों, टी है और प्लस सी है। तो फाइनली हम यहाँ तक का पार्ट हमने कवर कर दिया और पूरा का पूरा आंसर हमने निकाल दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अब देखो दोस्तों इसके बाद ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे भी आप आराम से चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो, कुछ अलग नहीं है। मैं इसका स्टार्टिंग आपको दे दे रहा हूँ, I equal to integration of cos under root of x d x. आपको देखो सबसे पहले कभी भी याद रखना cos root x sine root x आया तो समझ जाना ये भी इंटीग्रेशन बाय पार्ट से ही सॉल्व होगा। इसको आप टी रखो और इसको टी रखने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे ये x इक्वल टू ये वाला जो पार्ट है, या तो आप स्क्वायरिंग कर दो, दोनों साइड स्क्वायरिंग करोगे तो यहाँ पे ये x हो जाएगा और ये क्या होगा टी स्क्वायर। अब यहाँ पे अगर आप डिफ्रेंशिएट करते हो तो ये क्या हो जाएगा d x by d t, और या तो डिफ्रेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू अगर आप x करते हो या, या विथ रिस्पेक्ट टू टी करोगे तो यहाँ पे क्या टू टी, देन इसके बाद आप यहाँ पे कर सकते हो d x which is equal to two t और डी टी, तो आप ऐसे यहाँ पे रख सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे अगर मैं ध्यान से देखूँ तो देखो चेंजेस क्या होगा, देखो ये कॉस है, रूट की जगह पे क्या आएगा दोस्तों टी, और ये देखो ये डी एक्स है, डी एक्स की जगह पे क्या आएगा दोस्तों टू टी डी टी। अब यहाँ पे I which is equal to ये टू बाहर आ जाएगा तो यहाँ पे क्या बचा टी इंटू कॉस टी और डी टी। अब बताओ आप इसको सॉल्व कर सकते हो नहीं, you into we rule से। अब आपके लिए इजी हो गया, तो मैंने स्टार्टिंग दे दिया, अब आप एंडिंग तक पहुंच सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये वाला भी सम प्लीज डरने की जरूरत नहीं है। देखो मैंने बोला था जब भी कहीं पे डेरिवेटिव रहे, देखो साइन का डेरिवेटिव कॉस दिख रहा है, तो यहाँ पे आप क्या करोगे पुट, यहाँ पे क्या करोगे sine equal to t put करोगे कि cos equal to t put करोगे। तो दोस्तों जो ब्रैकेट में पार्ट है उसको लो तो थोड़ा सही रहेगा, नहीं तो फिर ये लॉग ऑफ सॉल्व करते टाइम दिक्कत होगा। तो यहाँ पे देखो मैं पुट कर रहा हूँ cos theta which is equal to t, cos का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों माइनस साइन थीटा, और यहाँ पे क्या आएगा d t by d theta, क्योंकि हम with respect to theta solve कर रहे हैं। फिर रूल वाइज यहाँ साइन थीटा और डी थीटा दिख रहा है, तो साइन थीटा यहाँ ही रख रहा हूँ, डी थीटा भी यहाँ ही रख रहा हूँ, यहाँ डी टी है, माइनस साइन यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे अब यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, देखो ये साइन और ये डी थीटा चेंज होके यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस डी टी, और यहाँ पे लॉग ऑफ कॉस टी को हमने क्या लिया था टी, तो देखो इस तरह से ये सिंपल सम हो गया, इसलिए मैंने कॉस लिया। अगर आप साइन लिए रहते तो फिर डिफिकल्ट हो जाता और लॉग वाला पार्ट हटाने के लिए। अब देखो यहाँ पे माइनस साइन आपने बाहर लिया, ये क्या हो गया दोस्तों log t of d t. अब बताओ मैंने ये आज ही सम सॉल्व करा है, देखो log t of d t कहीं तो हमने सॉल्व किया है, ये देखो अब तो आपको आता है। तो मैंने बोला कि बहुत सारे ऐसे सम्स होंगे दोस्तों जो बस आपको पूरा का पूरा नहीं सॉल्व करना है, स्टार्टिंग का पार्ट आपने सॉल्व कर दिया, इसके बाद आपको आता है, तो बस स्टार्टिंग अगर आपको पता चल जाए तो कुछ ऐसे सम है जो आप आगे सॉल्व कर सकते हो। अब जैसे ये सम है, अगर मुझे ये सम सॉल्व करना है तो मैं कैसे सॉल्व करूंगा, देखो यहाँ पे सबसे पहली बात आपको कॉस क्यूब थीटा का फॉर्मूला पता होना चाहिए दोस्तों, या कॉस क्यूब एक्स ही लिखता हूँ। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय फोर, ये इसका फॉर्मूला याद रखना, three cos x plus cos three x. अगर समझो साइन है तो सेम आएगा, बस यहाँ पे माइनस आएगा। ये मैंने ऑलरेडी आपको स्टार्टिंग में भी दिया है कि कहीं पे अगर आपको ये दिखाई दे तो आपको पुटिंग करना आना चाहिए। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये क्या हो जाएगा I which is equal to integration x, ये one by four three cos x plus cos three x और यहाँ पे डी एक्स। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, ये देखो वन बाय फोर बाहर, ये एक्स और ये three cos x plus cos three x और डी एक्स। और अगर मैं यहाँ पे ध्यान दूँ तो ये क्या आएगा वन बाय फोर, और दोस्तों मैं क्या कर रहा हूँ एक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो थ्री एक्स कॉस एक्स, और यहाँ पे या तो मैं क्या करता हूँ पता है, ये आप करोगे तो दो बार आपको अप्लाई करना होगा, या तो आप ऐसे भी कर सकते हो। देखो या तो आप एक्स को अंदर मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे भी एक्स को दो बार आपका you into we rule आएगा तो भी चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं। या तो आप ये इसको यू और ये पूरे को आप वी लेके भी सम सॉल्व कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। दो तरह से आप जा सकते हो जैसे आपको जाना है। अगर सपोज मैं इसको मल्टीप्लाई भी कर सकता हूँ, या तो आप ये पूरे को यू ले लो, ये पूरे को वी लेके भी सम सॉल्व कर सकते हो एक ही स्टेप में। तो देखो मैं यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ, वन बाय फोर है। अब देखो यहाँ पे यू, यू लिखा, integration of v three cos x plus cos three x और यहाँ पे डी एक्स माइनस, देन यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, derivative of u d by d x of x, then integration three cos x plus cos three x और यहाँ पे डी एक्स और यहाँ पे भी डी एक्स और ये वन बाय फोर सभी का। तो ऐसे भी आप जा सकते थे या तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके टू टाइम आपको अप्लाई करना होता। तो यहाँ पे देखो वन बाय फोर ये एक्स ऐसे ही है। अब यहाँ पे अगर मैं इस वाले पार्ट का इंटीग्रेशन निकालूं, थ्री ऐसी है, कॉस का इंटीग्रेशन क्या आएगा दोस्तों साइन एक्स, यहाँ पे कॉस का इंटीग्रेशन क्या आएगा साइन थ्री एक्स, और आपको पता है कि जो एक्स के आगे जो टर्म है इंटीग्रेशन में डिवाइड होता है। देन यहाँ पे अगर हम सॉल्व करने की कोशिश करें तो एक्स का डेरिवेटिव वन, और यहाँ पे अगर मैं इसका इंटीग्रेशन निकालूं तो ये क्या आएगा थ्री साइन एक्स, और यहाँ पे भी क्या आएगा दोस्तों sine three x divide by three, और साथ में दोस्तों यहाँ पे ये डी एक्स और ये पूरा का पूरा पार्ट। कोई भी डिफिकल्ट टास्क नहीं है, बहुत ही सिंपल तरीके से चीज़ें हो रही है। हाँ अब चाहिए तो आप इसका फोटो लेना है तो ले लो, मैं ये शिकायत हमेशा रहती कि सर आप स्क्रीनशॉट नहीं लेने दे रहे हो, पर मेरा हमेशा से मानना है कि आप साथ में सॉल्व करते जाओ, स्क्रीनशॉट लेके क्या करोगे। अब देखो दोस्तों वो I इक्वल टू क्या आएगा वन बाय फोर। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे हमें क्या करना है, ये एक्स वाला पार्ट अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा दोस्तों, तो ये क्या हो जाएगा थ्री एक्स साइन एक्स, ये x into sine three x divide by three. अब यहाँ पे अगर मैं इसका इंटीग्रेशन निकालूं तो दोस्तों देखो क्या होगा, डायरेक्ट इंटीग्रेशन निकाल के साइन भी चेंज करता हूँ, थ्री ऐसे ही रहेगा, साइन का इंटीग्रेशन क्या आएगा दोस्तों कॉस एक्स, और माइनस ऑफ कॉस एक्स होगा तो यहाँ पे माइनस आएगा जिसकी वजह से ये प्लस हो जाएगा।
अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये माइनस प्लस माइनस होगा और साइन का इंटीग्रेशन ये थ्री ऐसी है, साइन का इंटीग्रेशन क्या आएगा दोस्तों कॉस थ्री एक्स माइनस में, तो माइनस में आएगा तो ये प्लस हो जाएगा और डिवाइड में क्या आएगा दोस्तों थ्री, क्योंकि ये फिर से इंटीग्रेशन ले रहा हो तो डिवाइड में आएगा थ्री, तो आप डायरेक्ट ये दोनों को मल्टीप्लाई करके नाइन लिख सकते हो। और समथिंग हमने यहाँ पे कवर कर दिया और यहाँ पे प्लस सी, प्लस सी आप लिख लेना, मैं लिखा नहीं ऊपर से। अब देखो दोस्तों यहाँ पे बस आपको क्या करना है, फोर को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, आपका पूरा का पूरा पार्ट रेडी हो जाएगा। और चाहिए तो आप एक्स वाला पार्ट एक्स वाले के साथ कर सकते हो, या तो इतना भी रखोगे तो भी चलेगा, जस्ट मल्टीप्लाई कर दो। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सम की। अब दोस्तों ये देखो ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे तो ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट समझ में आ रहा होगा किस तरह से सॉल्व करना है, क्योंकि ये प्रीवियस क्वेश्चन की तरह ही है। यहाँ पे देखो साइन है, यहाँ पे क्या है दोस्तों लॉग एक्स है और यहाँ पे स्क्वायर है और यहाँ पे एक्स है और साथ में ये लॉग एक्स है डी एक्स है। अब बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो बोलेंगे सर आप लॉग एक्स को पुट कर दो, ठीक है, मैं अगर लॉग एक्स को टी पुट करता हूँ तो यहाँ पे अगर समझो मैं लॉग एक्स को अगर मैं टी पुट करने जा रहा हूँ तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो जाएगा पता है, साइन टी का स्क्वायर आ जाएगा और साइन टी का स्क्वायर सॉल्व करना डिफिकल्ट हो जाएगा। देखो साइन टी मैं सॉल्व कर सकता हूँ, साइन टी का स्क्वायर कैसे सॉल्व करूंगा। अब यहाँ पे साइन टी है, साइन टू टी है, इंटीग्रेशन में चल जाता है, डिवाइड में टू ले लो, डेरिवेटिव में ये रहेगा तो आराम से सॉल्व हो जाएगा, पर इंटीग्रेशन में सॉल्व करना डिफिकल्ट है। तो इसलिए अगर आप कॉस को अगर ले रहे हो तो दिक्कत हो जाएगा। तो ये स्क्वायर हटाने के लिए मैं क्या करूँ, तो ये पूरे को ले लो, कॉस एक्स का स्क्वायर, ये पूरे को साथ में टी ले लो, फिर अब साइन टी हो जाएगा, फिर दिक्कत नहीं आएगा। अब इसको अगर आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हो, differentiate with respect to x, ये देखो ये आगे आ जाता है एक्स रेस टू एन वाला फॉर्मूला, लॉग एक्स और एन माइनस वन वन, और आपको पता है कि देखो n x n minus one, यहाँ पे देखो एन है, ये एक्स है, एक्स के प्लेस पे, और n minus one, two minus one one, rule wise यहाँ पे एक्स होना चाहिए था बट लॉग एक्स है। फिर से उसका डेरिवेटिव लेंगे वन बाय एक्स, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों d t by d x. अब फाइनली अगर मैं इसको लिखूँ तो क्या आएगा two log x upon x d t by d x. अब यहाँ पे मुझे देखना होगा कि क्या क्या पार्ट है। देखो ये एक्स है, ये लॉग एक्स है और ये डी एक्स है, मतलब टू नहीं है। तो देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, लॉग एक्स साथ में एक्स ले रहा हूँ, साथ में डी एक्स ले रहा हूँ और two d t by two को वहाँ भेज रहा हूँ, तो ये समथिंग हो गया। अब ये वाला पार्ट जैसे ही कवर हो गया, अब आपके लिए बहुत सिंपल हो जाएगा सब। अब देखो दोस्तों ये साइन है, ये sine as it is, log square को हमने क्या लिया है दोस्तों, टी लिया है, और ये वाला जो भी पूरा पार्ट है देखो हमारे आंसर में लॉग एक्स है, एक्स है और डी एक्स है, तो इसको हम क्या लिखेंगे दोस्तों, डी टी बाय टू।
अब यहाँ पे देखो log x हमने लिखा, यस log x है, और हमने क्या लिया दोस्तों, x लिया, x भी हमने ले लिया है, और dx भी है, तो dt by two. तो i which is equal to, ये टू बाहर आ जाएगा तो one by two integration of यहाँ पे क्या आएगा sine t of d t, then I equal to one by two, sine का डेरिवेटिव क्या आएगा, इंटीग्रेशन क्या आएगा दोस्तों, cos t minus form में और plus c, then I which is equal to minus one by two cos t plus c, then I which is equal to minus one by two cos t, t का वैल्यू रिसब्स्टिट्यूट कर दो तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों कॉस, यहाँ पे टी मतलब क्या आएगा दोस्तों लॉग एक्स का स्क्वायर प्लस सी, हो गया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपको स्टार्टिंग के क्वेश्चन में एग्जाम में आ सकता है। देखो यहाँ पे सबसे पहले I equal to ये क्या है दोस्तों लॉग एक्स है, ये क्या है दोस्तों एक्स है, और ये क्या है डी एक्स है। यानी यहाँ पे आप पुटिंग क्या करोगे, log x equal to t, क्यों कर रहे हो क्योंकि लॉग एक्स का डेरिवेटिव नीचे दिख रहा है, तो ये वन बाय एक्स आएगा और एक आएगा दोस्तों d t by d x, ये वन बाय एक्स और d x which is equal to यहाँ पे क्या डी टी। अब यहाँ पे I which is equal to, अगर यहाँ पे मैं चेंजेस करने की कोशिश करूँ तो ये चेंजेस कैसे होगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहली बात है, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, लॉग एक्स है डिवाइड बाय एक्स है और यहाँ पे एक्स है। देखो लॉग एक्स है को हमने क्या लिया है, टी लिया है, और ये वाला जो पार्ट है इसको हम क्या लेने वाले हैं दोस्तों, डी टी। अब देखो इसका इंटीग्रेशन तो सभी को आएगा t square by two plus c, t का वैल्यू क्या है दोस्तों लॉग एक्स का, फिर यहाँ पे स्क्वायर हो जाएगा divide by two plus c. क्या डिफिकल्ट है, लिख दिया, एक झटके में सॉल्व हो गया। अब यहाँ तक का पार्ट होने के बाद चलते हैं ये क्वेश्चन की ओर। अब बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन देख के डर जाएंगे, कोई टेंशन नहीं लेना है। देखो I equal to x, यहाँ पे क्या है दोस्तों साइन टू एक्स है, कॉस फाइव एक्स है और डी एक्स है। अब दोस्तों मैं क्या कर रहा हूँ, इसी को देखो आपने अब यहाँ पे इलेवेंथ क्लास का फॉर्मूला यूज होगा। हमने फैक्टराइजेशन और डी फैक्टराइजेशन फॉर्मूला ट्रिग्नोमेट्रिक में पढ़ा था, इस दोनों में से जो एंगल बड़ा है वो पहले लिख देता हूँ मैं हमेशा, तो जिससे दिक्कत नहीं होता। अब देखो इसको तो आप बोलोगे सर ऐसा लिख सकते हैं, यस लिख सकते हैं, two into three, three into two मतलब सेम ही होता है। अब यहाँ पे देखो मैं एक फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ, cos A into sine B equal to half cos, हाँ अगर जब भी ये डिफरेंट होते हैं, दोनों अलग अलग होते हैं तो साइन में आंसर आता है, तो साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी। और एक और चीज़ ध्यान रखना है कि अगर डिफरेंट है और स्टार्टिंग में अगर कॉस है तो माइनस आता है, अगर डिफरेंट है स्टार्टिंग में साइन है तो प्लस आता है। तो ये फॉर्मूला भी मैंने अभी आपको याद करवा दिया, ये फॉर्मूला आपने उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या हो जाएगा आई इंटीग्रेशन, ये एक्स ऐसे ही रहेगा, यहाँ पे फॉर्मूला आएगा, फॉर्मूला क्या आएगा दोस्तों, वन बाय टू यहाँ पे साइन ए प्लस बी, मतलब ये दोनों एंगल को प्लस करो, डायरेक्ट सेवन एक्स लिखो, यहाँ पे sine five x minus two x करो, डायरेक्ट यहाँ पे थ्री एक्स लिखो, और यहाँ पे क्या आएगा d x. Then I which is equal to one by two, then x है, यहाँ पे क्या है दोस्तों sine seven x sine three x और यहाँ पे d x. Then I equal to यहाँ पे क्या है वन बाय टू। अब यहाँ पे अगर आप सॉल्व करने जाओगे तो ये क्या होगा x into sine seven x, x into sine three x. या तो आप मेरे उस फंडे से भी सॉल्व कर सकते हो, जल्दी सॉल्व हो जाएगा। देखो ये पूरे को आप u ले लो, ये पूरे को आप v ले लो, अब सॉल्व कर दो। कौन से सम की तरह, देखो मैं बताना चाहता हूँ, अभी मैंने सॉल्व करा के दिया आपको, आई थिंक ये वाला सम, देखो ये, देखो you we direct solve हो जाएगा। तो वैसे आपको करके इसको सॉल्व करना है। और ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन भी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की तरह है, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं, कुछ नहीं, वैसे ही सॉल्व होगा। आई इक्वल टू कॉस है क्यूब और डी एक्स है, ब्रैकेट वाला जो पार्ट है उसको आप क्या करो पता है, टी पुट कर दो। अब जैसे ही आप इसको टी पुट करोगे, नेक्स्ट स्टेप में ये, ये क्यूब वहां पे जाएगा, क्यूब रूट वहां पे जाएगा तो क्यूब हो जाता है, ये हमेशा याद रखना। स्क्वायर रूट वहां पे जाएगा, स्क्वायर, या तो टेकिंग क्यूब बोथ साइड, तो यहाँ पे मैंने क्यूब लिया है, क्यूब रूट हट गया। अब दोस्तों यहाँ पे आप क्या करोगे, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो ये क्या आएगा d x by d t, ये क्या आएगा थ्री टी स्क्वायर और ये d x which is equal to three t square d t. अब मुझे देखना है कि हमारे सब में कहीं पे थ्री है नहीं है, तो ये जो थ्री है दोस्तों वो क्या आ जाएगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे I which is equal to cos, cos ऐसे ही रहेगा, ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा दोस्तों टी, और डी एक्स इक्वल टू क्या आएगा दोस्तों three t square d t. तो I which is equal to ये थ्री आगे आ जाएगा और यहाँ पे क्या होगा t square cos t of d t. अब इसको आप इजीली सॉल्व कर सकते हो, कोई चेंजेस नहीं है, आराम से इसे पूरा का पूरा पार्ट आप सॉल्व कर लोगे। और आज का वीडियो दोस्तों यहीं पे मैं रोक रहा हूँ। टोटल हमने इलेवन क्वेश्चन सॉल्व किए, कुछ क्वेश्चंस मैंने हाफ सॉल्व किए क्योंकि उसे आप पूरा का पूरा सॉल्व कर सकते हो, और जहाँ पे जरूरत था मैंने पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व किया। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।